हलो फ्रेंद्स Welcome to our Channel दिप्रिश्टी शो तो जब प्रेगनेन्ट होते हो तो बहुत सरी एडवाइज आपको होती है फैमिली के साइट से आपके डॉकरी साइट से की जब प्रेगनेन्ट हो तो आपको बहुत अच्छी डाएट लेनी है डाएट में आपको घर का फूट खाना ध्याद में प्रोटीन जाद चाहिए्विंद् उट्स चाहिए अंग अधो प्रेंट ध phosphorus के बारे में 12ग चीजों की तुट और pregnancy में ज़रूर आपको वो अपने diet में include करने चाहिए तो यही इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि zinc जो है पूरी pregnancy मतलब पूरे 9 माईने के दोरान आपके लिए बहुत ज़ादा ज़रूरी है और कौन-कौन सी ऐसे food sources है मतलब कौन-कौन सी चीजों को खाने से आपको zinc अच्छी quantity में मिल सकता है वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे request करूंगे चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करना है वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को like करना है शेयर भी करना है और comment करके भी बताना है वीडियो आपको कैसा लगा तो शुरू करते हैं तो सबसे पहले dark chocolate dark chocolate आपको pregnancy time पे जरूर अपनी diet में include करना चाहिए normal chocolate आप ना खाए normal chocolate में sugar बहुत ज़्यादा होता है तो chocolate भी अगर आप लेना चाहरे हो तो बहुत अच्छा है कि आप dark chocolate खाओ इसमें आपको 2 benefit हो जाते हैं एक तो dark chocolate में sugar की quantity बहुत कम होती है जोकि बहुत अच्छी है आपकी body के लिए और dark chocolate से आपको zinc बहुत अच्छी quantity में मिल जाता है तो dark chocolate थोड़ी quantity में आपको जरूर अपने diet में add करके चलना चाहिए सेकिंड है डाली डाली जरूर आपको खानी चाहिए पूरी pregnancy कम से कम एक बड़ा bowl भर के आपको डाल का जरूर खाना चाहिए कोई भी डालों आप खा सकते हैं डालों से आपको protein मिल जाता है आप वो आप कैसे भी खा सकते हो अपने boil कर लिया अपने चाट कर लिया राजमा आपको अपने diet में add करना है आपको जरूर अपने diet में बहुत अच्छा है और मैं कहूंगी कि प्रोटीन का calcium का यह डाले राजमा यह white चना जो है बहुत अच्छा source होते हैं और साधी-जाथ इसमें आपको जिंक भी बहुत अच्छी क्वानिटी में मिल जाता है तो यह सब चीज़े आपको अपने डाइट में आड़ करके चलनी चाहिए फिर अगर आप नॉन वेजटेरियन हो तो फिश जरूर आप लोग कूरी प्रेगनेंसी के टाइम में फिश आपके लिए बहुत ही जाधा अच्छी है आप फिश में ओमेगा-3 fatty acid भी होता है जो आपके लिए बहुत जाधा अच्छा है इस टाइम पे तो फिश आप खा सकते ह हो ग्लिएं हो एक जरूराइब को लेना इस टाइम पर आपको जिंक मिल जाता है एग आप य presidents के आप खा सकते हो एक आप किसी भी फीन में खा सकते हो आप बॉल एक खा सकते हो आप ओमलट खा का सा अंडा होता है वह हम कई बली खा लेते हैं पर प्रेगनेंसी टाइम पर आपको यह नहीं करना प्रेगनेंसी टाइम में आप एक जरूर खाओ वह आपकी प्रेगनेंसी में बहुत अच्छा है लेकिन अंडा बहुत अच्छे से पकावा होना चाहिए अच्छा है कि आप जो बहुत अच्छे से पंक जाता है और आप उसको अपने डाइट में आट करो तो वह आपके लिए बहुत ज़ादा अच्छा है फिर है pumpkin seed और watermelon seed मतलब आप सीता फल के बीच कह सकते हैं या तर्बूच के बीच इसमें zinc आपको बहुत अच्छी quantity में मिल जाता है तो इसमें आपको omega 3 fat भी मिल जाता है तो यह ज़रूर आपको अपने डाइट में आड करना चाहिए आप थोड़ा सा roast करके उसको रख सकते हो यह snack भी आप थोड़ा सा खा सकते हो यह किसी भी form में जैसे भी आपको अच्छा लगता है यह जरूर आपको अपने डाइट में प्रेगनेंसी की टाइम पर आड करना है फिर है तिल भी बहुत अच्छी है और इनफाक्ट अगर अगर अप्रेगनेंसी का अभी टाइम चल जरूर से जरूर अपने डाइट में अड करना है पूरी प्रेगनेंसी के दउरान डहीं आपको खाना है चाहँ उच्거든 स अब हो थोड़ा सा डही जरूर आप अपने डाइट में लो सिंक तो आपको यह से मिले गया क्योंकि डेरी प्रॉडट्स में आता है साथ साथ यह जो vomiting nausea की problem है यह भी आपको नहीं रहती कोई नो कोई infection का अगर थोड़ा बहुत चांस लगा रहता है तो दही खाने से वो भी आपको नहीं होता क्योंकि इसमें probiotics होता है आपका पेट को यह balance करके चलता है आपके पेट को बिल्कुल अच्छा करके चलता है तो बहुत सारी benefits है दही के तो दही आपको जरूर से जरूर लेना है वास इस तीस का ध्यान रखना कि रात को आप दही नहीं ले दही आपको लेना है तो या तो जैसे आपने थोड़ा सा breakfast में ले लिया या फिर जादा जादा आपने लंच में ले लिया मतलब दिन के टाइम मे जब थोड़ा सा आ जाता है रूम टेंपरेचर पर आ जाता है वह आप जरूर खाओ दिन में खाना है रात को नहीं खाना बाहर का दहीं आप मत खाओ क्योंकि आप प्रेगनेंट हो इस टाइम पर आपको healthy diet लेना बहुत जरूरी है तो जरूरी है कि घर का जमावा दहीं खा रहे हो जिसे एक दिन पहले आपने जमाया और नेक्सटे दही जम जाता है और आपने फिर नेक्सटे उसको consume कर लिया तो फ्रेश दही होना चाहिए तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखो फिर नमर आता है काजू का काजू से भी आपको zinc बहुत अच्छी quantity में मिल मिल जाता है तो काजू जरूर आप अपने डाइट में आट करो ना सिर्फ काजू बलकि बादाम हो अखरोट और किश्मिष हो गया यह थोड़ा थोड़ा जरूर आपको अपने डाइट में आट करके चलना चाहिए अचा कुछ लोगों किया होता है कि ये dry fruit जो है बहुत गरम होते हैं तो pregnancy time पे नहीं लेना चाहिए आप pregnancy time में सब कुछ खा सकते हो जब तक आपके doctor आपको मना ना करें आप काजू, वधाम, किश्मिश सब ले सकते हो बस आप थोड़ी quantity में लें बहुत जादा quantity में बहुत excess quantity में जब आप कोई चीज लेते हो तो वो definitely आपको harm कर सकते हैं तो अगर थोड़ी-थोड़ी quantity में ये सब चीज़े आप लेते हो तो ये आपके body के लिए आपके बच्चे के लिए बहुत ज़दा healthy है तो ये जितने भी चीज़े मैंने आपको बताई इसे zinc आपको बहुत अच्छी quantity में मिल जाता है और ना सिर्फ zinc बाकी minerals भी जैसे protein calcium ये सब चीज़े भी आपको मिल जाती है तो ये ज़रूर आपको अपने diet में add करके चलना चाहिए अच्छा फिर एक question होता है कि ये सारे diet आप ले रहे हो जिसमें zinc आपको अच्छी quantity में मिल रहा है तो क्या supplements लेने की ज़रात है क्योंकि zinc जो है आप रेंग्जनसी टाइम पर बहुत ज़रूरी होता है तो supplements के requirement है या नहीं तो ये diet में आप add करके चलो एक पर अपने doctor से बात करो कि ये चीजे आप अपना diet में ले रहे हो और फिर भी, अगर आपके doctor को लगता है कि आपको zinc supplements लेने चाहिए तो अगर आपको कह रहे है कि zinc supplements लेना आ है और जो भी supplements वो आपको बता रहे है तो वो definitely आपको लेने चाहिए, बट ये सारी चीज़े diet में भी आपको include करके चलनी चाहिए फिर एक question ये भी होता है कि zinc अगर बहुत जादा हो जाए body में तो क्या उसका कोई problem है, क्या उससे कुछ harm हो सकता है body को तो जैसे कि मैं आपको पहले भी बताया कि कोई भी चीज़ जब excess quantity में जब जादा quantity में हो जाती है तो वो definitely आपको harm करती है जितां भी आप diet ले रहे हो ठीक है पर supplements लेने से पहले उसका dosage वगेरा डॉक्टर से पूछना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब ज़्यादा हो जाता है body में तो especially जब आप pregnant हो तो आपको vomiting का problem हो सकता है आपको nausea का problem हो सकता है आपको diarrhea का mouse motion का problem हो सकता है आपके पेट में दर्द हो सकता है क्योंकि प्रेग्नेंसिय टाइम पर यह चीज़े वैसी बहुत कॉमन होती है वॉमेटिंग, नौजिया और डाइरिया जब आप जिंक बहुत ज़्यादा कॉंटरिटी में ले लोगे तो यह उसको बढ़ा सकता है तो बहुत ज़रूरी है कि अगर आप जिंक सप्लिमेंस ले रहे हो आपके डॉक्टर की एडवाइस पे ले आपके डॉक्टर ने जितना डूस बताया उसके डूस के अकॉर्डिंग ले जो भी ब्रैंड या जो भी उन्होंने सजेस्ट किया है उसके अकॉर्डिंग ही लें सप्लिमेंस आप अपनी मर्जी से बिलकुल ना लें तो यह जितने भी फूड है इसको आप जरूर प्रेक्नेंसी में अपने डाइट में इंक्लूड कीजिए तो आई हूप वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना है शेयर करना है कॉमेंट करके बताने वीडियो आपको कैसा लबा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करना है आजके लिए यह ताई आगे विलते एक नए टॉपिक के साथ Thank you so much.